Hello everyone, welcome to Pinnacle video lectures. Pinnacle video lectures के सीरीज में मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे दोस्तों, हम लोग पॉलिटी के लेक्चर्स को अभी कंटिन्यू कर रहे हैं। पॉलिटी में हमने ऑलरेडी कुछ ब्यूटीफुल क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं। लास्ट क्लास में हमने सोर्सेस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को डिस्कस किया था। सोर्सेस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के अंतर्गत हमने बहुत सारे क्वेश्चन को डिस्कस किया है और इस क्लास में भी कुछ हम सोर्सेस ऑफ जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके प्रश्न को डिस्कस करेंगे। I hope you people are putting the absolute effort for your examinations. मैं हमेशा कहता हूं कि किसी भी चीज़ को मूव करने के लिए अगर एक्स फोर्स की ज़रूरत है तो unless and until you make that X force, वो बॉडी मूव नहीं करेगी। किसी एग्जाम क्लियर करने के लिए एक certain amount of hard work की ज़रूरत होती है। जब तक आप वो हार्डवर्क नहीं करोगे आप उस एग्जाम को क्वालिफाई नहीं करोगे। सो, अपने तरफ से आप अपनी पूरी एफर्ट लगाइए and rest assured we at Pinnacle are here to help you. हम लोग आपके चीज़ों को, आपके एग्ज़ाम को, आपके मेहनत को थोड़ा कम तो ज़रूर कर देंगे। So I hope you people are enjoying our lectures. 6500 MCQ के वीडियो लेक्चर्स हम लोग कर रहे हैं। इसके अलावा I request you please write multiple test. आप टेस्ट जरूर लिखें, जब तक आप टेस्ट नहीं लिखोगे आपका जो इवेल्युएशन है वो नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो आइए बातें आगे करेंगे फिर से, लेकिन आज के लेक्चर में हम लोग पॉलिटी सेक्शन के जो सोर्सेस ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है इसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए और 25 बेहतरीन प्रश्नों को देखेंगे। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है वो आपके स्क्रीन पे है ये, the power of judicial review in Indian constitution and the provisions of independence of judiciary is taken from which country. मैं हमेशा अपने लेक्चर्स में अपने स्टूडेंटों को बताया हूं कि जब भी कोई प्रश्न आए आपको जो कीवर्ड्स हैं उस पर ध्यान देना है। यहाँ पे कीवर्ड्स क्या है? जुडिशियल रिव्यू, राइट। उसके बाद कीवर्ड क्या है यहाँ पे? इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी। हमारे देश में जो जुडिशरी की इंडिपेंडेंस है और एक और जो कॉन्सेप्ट है जुडिशियल रिव्यू का, जुडिशियल रिव्यू का क्या कॉन्सेप्ट है इसको थोड़ा समझते हैं। जब भी कोई कानून हमारे देश में बनता है तो अगर उस कानून में कोई भी त्रुटि हो या कोई भी इस तरह की कमियां रह गई हों जिसको आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी है, तो उसको आइडेंटिफाई करने के लिए हमारे पास एक बॉडी है जिसको हम लोग सर्वोच्च न्यायालय के नाम से जानते हैं। और सर्वोच्च न्यायालय अपनी पावर का इस्तेमाल करते हुए उस लॉ को, उस एक्ट को जिसको संसद ने या किसी और राज्य के विधान परिषद या विधान जो बॉडी है, जो लॉ मेकिंग बॉडी है, वो बनाती है, तो उसको सुप्रीम कोर्ट जुडिशियल रिव्यू के अंतर्गत उस पर्टिकुलर एक्ट को क्या कहता है, that act is Null and void, null and void. ये कॉन्स्टिट्यूशनल टर्म है जो मैं आपके सामने लिखा हूं। जब भी कोई कानून में जो कोई कमियां रह गई हो या कोई मिस इंटेंशन के साथ उस लॉ को बनाया गया है तो उसका कंप्लेन सुप्रीम कोर्ट में हो सकता है या supreme court suo motu, suo motu का अर्थ होता है कि सुप्रीम कोर्ट अपने आप उस लॉ को रिव्यू कर सकती है और उस रिव्यू करने के बाद उस लॉ को क्या डिक्लेयर करेगी, नल एंड वॉइड, मतलब वो कानून परमानेंटली डिलीट हो सकता है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। और ये जो प्रोसेस है इसको हम लोग क्या कहते हैं, जुडिशियल रिव्यू। जुडिशियल रिव्यू, न्यायिक पुनरावलोकन, ठीक है। इसी फीचर को किस देश से लिया गया है ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। आपके सामने चार ऑप्शन हैं, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, जापान और अमेरिका। यस, क्या होगा इसका राइट आंसर ये आपको बताना है। तो जुडिशियल रिव्यू का जो प्रोविजन है वो आपका लिया गया है अमेरिका से, ठीक है। अमेरिका से ये जो प्रोविजन है वो लिया गया है, ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। मैंने आपको बताया कि कोई भी ऐसा लॉ जो कानून के अनुसार नहीं है तो उसको सुप्रीम कोर्ट जुडिशियल रिव्यू के अंतर्गत नल एंड वॉइड डिक्लेयर करती है, मतलब उस कानून को खारिज कर देती है, उस कानून को खत्म कर देती है। और ये जो पावर है हमारे संविधान में, हमारे सुप्रीम कोर्ट के पास, ये कहाँ से लिया गया है? ये लिया गया है अमेरिका से, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से। Let's move to next question. Financial emergency provisions of Indian Constitution have been borrowed from. भारतीय संविधान के वित्तीय आपातकाल से संबंधित प्रावधान किस कॉन्स्टिट्यूशन से लिए गए हैं? ठीक है, आपको पता है हमारे देश में तीन तरह की इमरजेंसीज हैं, नेशनल इमरजेंसी, ठीक है, फिर state emergency, state emergency and the finally and the last is financial emergency, financial emergency. Article 352, article 356 and article 360, तीनों आर्टिकल आपको याद रखने हैं। तीनों इमरजेंसी के बारे में आर्टिकल्स में आपसे पूछे जा सकते हैं। यहाँ पे प्रश्न है कि फाइनेंशियल इमरजेंसी प्रोविजंस जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वो किस देश से लिया गया है? जो वित्तीय आपातकाल है, जैसे किसी देश में वित्तीय आपातकाल आ सकती है, जैसे कि फाइनेंस की बहुत कमी हो जाएगी, पैसे की बहुत कमी हो जाएगी, तो उस समय उस परिस्थिति में हमारे राष्ट्रपति आर्टिकल 360 का इस्तेमाल करते हुए फाइनेंशियल इमरजेंसी इंपोज कर सकते हैं।
अच्छा, वित्तीय आपातकाल में क्या होता है? वित्तीय आपातकाल में राष्ट्रपति के पास इतनी पावर होती है कि जो भी सरकारी कर्मचारी हैं उनका जो पेमेंट है, उनकी जो सैलरी है, उसको वो रिड्यूस कर सकते हैं सब्सटांशियली। मतलब आपको इतना पैसा दिया जाएगा उस दौरान जिससे आपका भरण पोषण हो सके, लेकिन आपकी जो सैलरी है, जो एग्जैक्ट सैलरी आपको मिलती थी, उसमें कटौती की जा सकती है। उससे क्या होगा कि देश की जो वित्तीय स्थिति है उसको फिर से इम्प्रूव किया जा सके, ठीक है। This is called financial emergency, वित्तीय आपातकाल। आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि ये जो प्रोविजन है वो किस देश से लिया गया है। आपके सामने चार ऑप्शन हैं, Canadian constitution, American constitution, Irish constitution और German constitution. Yes yes, the right answer is German constitution. The right answer is German constitution. Clear है, याद रहेगा, जर्मन कॉन्स्टिट्यूशन से हमारा जो वित्तीय आपातकाल का प्रोविजन है वो लिया गया है। Let's move to next question. The idea of residual power, residual power in Indian constitution has been taken from the constitution of, ठीक है, भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियाँ, अवशिष्ट शक्तियाँ क्या होती हैं? अवशिष्ट शक्तियाँ वो शक्तियाँ होती हैं जो किसी स्पेसिफिकली किसी बॉडी को नहीं दी जाती है। जैसे मानो किसी स्टेट के पास या सेंटर के पास स्पेसिफिक मेंशन नहीं हो, वो जो है वो रेसिडुअल पावर है, वो स्पेशल पावर्स होते हैं रेसिडुअल पावर्स। वो पावर जो होता है वो किसके पास है, तो वो होता है सेंटर के पास। जनरली जो मेन पावर यूनिट होता है किसी देश का, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ही रेसिडुअल पावर होता है। तो क्या क्वेश्चन है कि the idea of residual power India, Indian constitution has been taken from, हमारे देश में भी रेसिडुअल पावर का प्रोविजन है और इस प्रोविजन को किस देश से बोरो किया गया है, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। आपके सामने चार ऑप्शन है, साउथ अफ्रीका, कनाडा, जापान या USA. Yes, tell me the right answer. Residual power का एक एग्जाम्पल लेते हैं, क्या हो सकता है एग्जाम्पल रेसिडुअल पावर का? अगर मैं कहूँ कोई ऐसा पावर बताइए जो केवल सेंटर के पास है, तो क्या एग्जाम्पल होगा? Appointment of governor. Appointment of governor is a kind of residual power, is an example of residual power, ठीक है। चलिए जो क्वेश्चन है उस पर आते हैं। ये किस देश के संविधान से लिया गया है ये आपको बताना है। Yes, it has been taken from Canadian constitution, ठीक है, कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से ये प्रोविजन लिया गया। Let's move to next question.
तो पॉलिटी के आर्टिकल्स, शेड्यूल्स और पार्ट्स और लिस्ट, इस सेक्शन को अब हम डील करेंगे। इसके पहले हमने सोर्सेस ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बहुत सारे क्वेश्चंस को देखे हैं। जब आप टेस्ट लगाओगे, जो हमने टेस्ट डिजाइन किया है आपके लिए, अगर उस टेस्ट को भी आप लगाओगे तो उसमें हमने बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन जो हैं और इसमें हमने डाले हुए हैं जो कि सोर्सेस ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से हैं। इसलिए मैं कहता हूँ कि जो हमारी बुक है 6500 और ये जो वीडियो लेक्चर्स है और जो टेस्ट है, अगर इन तीनों को कोई भी स्टूडेंट करता है तो उसका जो जीएस में स्कोर होगा वो आपके कंपटीटर से बहुत अच्छा होगा। ये तो आई कैन श्योर यू, ठीक है। ये मुझे लगता है कि आप अगर इन सब चीज़ों को फॉलो करोगे तो आपका स्कोर जनरली अच्छा होगा, ठीक है। तो सोर्सेज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को के वीडियो लेक्चर्स हमने कंप्लीट किए। आइए अब आर्टिकल और शेड्यूल के कुछ क्वेश्चंस को देखते हैं। Which articles of the Constitution separates the judiciary from executive? Yes, separation of power का कॉन्सेप्ट आप जानते हैं। हमारे संविधान में सेपरेशन ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट है। Separation of power, separation of power, separation of power is a very beautiful concept. This concept it itself is a solution for many problem which could arise between executive and judiciary. बहुत सारे समस्याएं जिसकी उत्पत्ति हो सकती है उसका ही समाधान है सेपरेशन ऑफ पावर, ठीक है। तो क्या है, which article of the constitution separates the judiciary from executive? Judiciary को एग्जीक्यूटिव से अलग कौन करता है, ये आपको बताना है। Which articles of the constitution separates the judiciary from executive, ठीक है। जो न्यायपालिका है और कार्यपालिका है, इन दोनों को अलग किया जाता है, सेपरेट किया जाता है, और इसके बारे में भारतीय संविधान के आर्टिकल में चीज़ें मेंशन है। वो आर्टिकल बात करता है कि there shall be a separate executive and separate judiciary, and that article is article 50। Article 50 को याद करने का बिल्कुल आसान तरीका है, आप इसको 50-50 के नाम से याद कर सकते हैं। 50-50 मतलब separation of power, separation between executive and executive and judiciary. न्यायपालिका और कार्यपालिका के बीचों का जो सेपरेशन है उसको आर्टिकल 50 के थ्रू 50-50 किया गया है, ठीक है। ऐसे चीज़ों को आप याद करके, एनालाइज करके याद कर सकते हो, तो it will become very easy for you to memorize, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों को याद करना पड़ता है। तो अगर आप इस कुछ हैक्स नहीं इस्तेमाल करोगे तो चीज़ें आसानी से याद हो नहीं पाएंगी, ठीक है। इसलिए इस सब चीज़ों को इस्तेमाल करके और ऐसे क्वेश्चंस को याद करना है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। Which articles of the Constitution of India authorizes the President to seek the opinion of the Supreme Court in a specific category of matters? Bharat के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को विशिष्ट श्रेणियों के मामलों में उच्चतम न्यायालय की राय लेने के लिए अधिकृत करता है? क्या क्वेश्चन है?
भारतीय संविधान का वो कौन सा आर्टिकल है, भारतीय संविधान का वो कौन सा आर्टिकल है जो हमारे देश के राष्ट्रपति को ये अथॉरिटी देता है कि जब भी a question, a question of law and fact arises, जब भी कोई ऐसी समस्या उत्पन्न हो जाए जहाँ पे कानून के बारे में हमें लगे कि ये क्या है, कानून सही है या गलत है, या कोई ऐसा फैक्ट हो जो राष्ट्रपति को, हमारे देश के जो राष्ट्रपति हैं उनको लगे कि नहीं इसमें मैं कंफ्यूज हूँ, तो वो डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट से ओपिनियन ले सकते हैं। ठीक है, डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट से पूछ सकते हैं कि मुझे इसको, इस विषय पे आप एडवाइस करो। ठीक है, और जो एडवाइस होता है सुप्रीम कोर्ट का, मैं आपको बता दूँ, that is not binding, not binding. Not binding का क्या मतलब है? मतलब कि मैंने सुप्रीम कोर्ट से कुछ पूछा और सुप्रीम कोर्ट ने मुझे सुप्रीम कोर्ट का सुझाव दिया कि हाँ सर ऐसे ऐसे ये होगा, ऐसे करना है, तो वो बाइंडिंग नहीं है मेरे ऊपर कि मुझे सुप्रीम कोर्ट का सुझाव मानना ही है। That is not binding, that is an opinion of the Supreme Court which is up to me. वो मेरे ऊपर है कि मैं उसको मानूँगा कि नहीं मानूँगा। और ये जो प्रोविजन है किस आर्टिकल के थ्रू है ये आपको बताना है। आपके सामने तीन आर्ट-, चार आर्टिकल पड़े हैं, आप बताइए कि उसका राइट आंसर क्या होगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आर्टिकल 43। और आर्टिकल 43 में क्या है? It is called advisory jurisdiction of Supreme Court. Advisory jurisdiction, ये जुरिस्डिक्शन है वो सुप्रीम कोर्ट का है, ये सुप्रीम कोर्ट ही अपना ओपिनियन जो है वो राष्ट्रपति को दे सकता है। So it is called advisory jurisdiction of Supreme Court under article 143 which is not binding on the president. राष्ट्रपति के ऊपर ये बाइंडिंग नहीं होता है, राष्ट्रपति के ऊपर डिपेंड करता है कि वो उसको एक्सेप्ट करना चाहता है या नहीं चाहते हैं। ठीक है, क्लियर है? ठीक है, ये चीज समझ गया। आर्टिकल 143 डील्स करता है इससे। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Which articles of the Constitution of India mentions that business in Parliament shall be transacted in Hindi or English? Bharat के संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह उल्लेख करता है कि संसद में कामकाज हिंदी या अंग्रेजी में किया जाएगा? आपको पता है कि almost everything has been mention in the articles. Articles हर एक चीज़ को मेंशन किया है, डील करता है। यहाँ पे प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि वो कौन सा आर्टिकल है जो ये बताता है कि जो संसद में कामकाज होगा वो हिंदी या अंग्रेजी में होगा। Yes, which is that article which talks about this provision.
तो it is article 120, it is 120। और संसद में कौन सी भाषा इस्तेमाल होगी इसके बारे में आर्टिकल 120 में जो है चीज़ें वो मेंशन है। Article 120 talks about languages to be used in the parliament. ठीक है, आपको याद रहेगा article 120 uses, uh, article 120 talks about languages use, use, to be used in the parliament. ठीक है, आर्टिकल 120 याद रहेगा, clear. Let's move to next question. Which of the following is a right under article 300A? ये बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन है। आर्टिकल 300A के अंतर्गत कुछ राइट्स मेंशन है, आपको बताना है कि वो कौन से राइट्स हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद 300A के तहत एक अधिकार है? ये कौन सा अधिकार है जो आर्टिकल 300A के अंतर्गत मेंशन है? आपके सामने चार ऑप्शंस हैं, right to freedom, right to life, right to property और right to education. Yes, yes, तो इसका जो राइट आंसर है वो है राइट टू प्रॉपर्टी। ठीक है, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट जब आया था, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट, इसने कुछ क्रांतिकारी काम किए थे। ठीक है, forty fourth amendment act has removed right to property, right to property from, from चौवालीसवां संवैधानिक संशोधन जब आया तो उसने जो संपत्ति का अधिकार है इसको फंडामेंटल राइट से हटा दिया, रिमूव फ्रॉम फंडामेंटल राइट। मतलब अभी की बात करें तो right to property is no more a मूल अधिकार, ये अब फंडामेंटल राइट नहीं है। और इसके को हटाने के बाद एक और आर्टिकल जो हटा वो हटा article 90 clause 1 sub clause F, article 90 clause 1 sub clause F और आर्टिकल 31, आर्टिकल 31 दोनों को रिमूव कर दिया गया।
Both articles have been removed and instead of these articles a new article, article 300A, has been inserted inside the constitution. संविधान में चवालीसवां संशोधन करके आर्टिकल 31 ए, आर्टिकल 31 और आर्टिकल 91 सब क्लॉज एफ को रिमूव कर दिया गया, जो कि एक मूल अधिकार का पार्ट हुआ करता था, और उसको हटाने के बाद आर्टिकल 300 ए को ऐड कर दिया गया। तो इससे क्या फ़र्क पड़ा? इससे फ़र्क ये पड़ा कि जब मूल अधिकार फंडामेंटल राइट से हमारा राइट टू प्रॉपर्टी हट गया और यहाँ पे आ गया, तो ये क्या हो गया? Now it is a, now it is a legal right, now it is a legal right, ठीक है। ये कानूनी अधिकार रह गया और ये फंडामेंटल मूल अधिकार नहीं रह गया। अब आप पूछोगे कि सर मूल अधिकार और कानूनी अधिकार में क्या अंतर है? देखिए, जब ये फंडामेंटल राइट हुआ करता था तो मान लो कि गवर्नमेंट को आपकी लैंड की ज़रूरत है, आपके पास लैंड है, गवर्नमेंट को ओवरब्रिज बनानी है, तो आपकी लैंड की ज़रूरत है, चूँकि ये जो अधिकार है वो फंडामेंटल राइट था, तो आप इसके अगेंस्ट कोर्ट में चले जाते थे, ठीक है। और कई बार ऐसा हुआ है कि कोर्ट ने इसको वैलिड करार दिया और गवर्नमेंट को लैंड नहीं मिल पाया। उससे बहुत सारी समस्याएँ होती थी डेवलपमेंट के केस में। जनरली ये चीज़ें जो थी वो इंदिरा गवर्नमेंट के समय होती थी। तो उसी समय ये अमेंडमेंट लाया गया और कहा गया कि कम से कम जो अधिकार है ये संपत्ति का, इसको फंडामेंटल राइट मत रखिए, क्योंकि फंडामेंटल राइट होने के कारण हमें डेवलपमेंट में बहुत सारा इशूज आ रहा है। तो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट लाया गया और उसी एक्ट के थ्रू संशोधन करते हुए आर्टिकल 31 और आर्टिकल 19 वन एफ को हटा दिया गया और इसको मूल जो अधिकार था उससे इसको वंचित किया गया और इसको एक लीगल राइट, कानूनी अधिकार के रूप में अब जानने लगा गया है, ठीक है। तो right to property is under article 300, ये हमेशा ध्यान रखिएगा, आर्टिकल 301 प्रश्न आते हैं बार बार, ठीक है। और आपसे अगर ये पूछा जाए कि किस संशोधन के थ्रू राइट टू प्रॉपर्टी जो है वो मूल अधिकार से हटाया गया है, तो वो याद रखेंगे आप लोग फोर्टी फोर्थ। क्लियर है? Let's move to next question. Which of the following articles of the Constitution of India deals with amendment in the Constitution? Bharat के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संविधान संशोधन से संबंधित है? Which of the following articles of the Indian Constitution deals with amendment in the Constitution? जो संविधान में अमेंडमेंट का प्रोसीजर है वो किस आर्टिकल में मेंशन है, ये आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है। बहुत आसान क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको बताना है कि किस आर्टिकल में ये सब चीजें मेंशन है। यस, तो राइट आंसर इज 368, आर्टिकल 368 ऑफ पार्ट 20।
Article 368 of part 20 talks about amendment in the constitution. ठीक है, आर्टिकल 365 बात करता है if a state fails to comply, comply center direction, ठीक है, article fails to comply centre direction, ठीक है, सेंटर जो भी बात कहती है क्या उसको स्टेट मानता है या उसको स्टेट फेल करता है, उसकी बात करती है। और आर्टिकल 55 is very important. Article 55 कहता है it is the responsibility of the centre, मतलब भारत गवर्नमेंट का, भारत सरकार की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो स्टेट को प्रोटेक्ट करे, ठीक है, इंटरनल एग्रेशन से और एक्सटर्नल एग्रेशन दोनों से। मतलब स्टेट के बाहर से कोई एग्रेशन होता है या स्टेट के अंदर भी कोई इंटरनल एग्रेशन होता है, उससे प्रोटेक्ट करता है सेंटर स्टेट को। This has been mention in article 355, ठीक है, क्लियर। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। Fundamental rights are mentioned in which part of the Constitution of India? Very easy question, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इसमें सीधा से पूछा जाएगा कि भारत के संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों का उल्लेख है, ये आपको बताना है। मौलिक अधिकारों का उल्लेख किस भाग में है, ये आपको बताना है। Yes, please tell me the right answer. Which part of the constitution talks about fundamental rights? Yes, it is part 3. It is part 3. Clear? Part 4 we had discussed already. DPSP, Directive Principles of State Policy. Part 6 is state, state, ठीक है, and part 9 is panchayat, panchayat, ठीक है, क्लियर। जब भी मैं प्रश्न कराऊं या जब भी आप भी प्रश्न करें तो एक चीज़ का हमेशा आप ध्यान रखें कि जो क्वेश्चन के साथ बाकी अपॉर्चुनिटी जो मिलती है आपको, उसको भी आप लोग ध्यान से करें, ठीक है। जब भी आप प्रश्न करें, लास्ट ईयर के पेपर्स करें, तो एक तो आपको पता चल गया, now it is your responsibility. आप में एक सक्सेसफुल में और एक अनसक्सेसफुल में यही डिफरेंस होता है। एक जो लड़का या जो भी एक स्टूडेंट है, जो भी एक एस्पिरेंट है जो सक्सेसफुल होगा, उसमें क्या है कि वो इस आंसर के बाद इसको अगर नहीं पता है तो ये भी पता करेगा कि ये तीनों जो हैं वो किस किस सब्जेक्ट को डील करते हैं, ठीक है। This is the difference. So please every student of mine, please इसको फॉलो करिए, I will be very happy. इस चीज़ को आप फॉलो करेंगे तो आपके लिए सक्सेस जो है वो बहुत आसान हो जाएगी। Next question, fundamental duties are contained within which articles of the Constitution of India?
मौलिक कर्तव्य भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में निहित हैं, ये आपको बताना है। क्या बात हो रही है यहाँ पे? फंडामेंटल ड्यूटीज। आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं वो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं था। जब हमारा संविधान सभा ने नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था तो उसमें फंडामेंटल ड्यूटीज़ का जो कॉन्सेप्ट था वो नहीं था। उसके बाद में एक कमेटी गठन हुई, उसने रिकमेंडेशन दिया, उसके बाद जाके फंडामेंटल ड्यूटीज़ हमारे संविधान में कहीं ना कहीं इनकॉर्पोरेट किया गया। ठीक है, तो आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि which articles of the constitution deals with fundamental duties. Yes, it is, it is 51A. It is 51A. Article 51A talks about fundamental duties. ठीक है, और fundamental duties was added on the recommendation of Swaran Singh Committee. Swaran Singh Committee, ये भी याद रखना है। कई बार आपसे पूछा जाता है कि वो कौन सी कमेटी थी जिसके रिकमेंडेशन पे फंडामेंटल राइट्स को हमारे संविधान में इनकॉर्पोरेट किया गया है। So it is also very important. कभी-कभी आपसे ये भी पूछा सकता है कि कौन सा संवैधानिक संशोधन था, तो उसको आप लोग याद रखना है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976। ठीक है, 1976। आपसे ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि टोटल कितने फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, तो वो हैं टोटल 11। इसके बाद जब ऐड किया गया था तो टोटल 10 थे, 10 प्लस 1, एक और ऐड कर दिया गया, ठीक है, वो ऐड किया गया एटी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट से, एटी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट 2002। 2002 में छियासीवा संवैधानिक संशोधन लाके और एक और जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ है वो ऐड कर दिया गया। और वो क्या है, जो ग्यारहवा जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ ऐड किया गया वो क्या है, वो है कि every parents shall provide opportunity to their children between the age of 6 to 14 to get proper education. ठीक है, 6 से लेकर 14 साल तक जो भी बच्चे हैं उनको उनके माता-पिता या गार्जियन ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड कराएँगे जिसमें वो लोग फॉर्मल एजुकेशन ले पाएँ। ठीक है, ये फंडामेंटल ड्यूटीज़ है। क्लियर है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ है।
नेक्स्ट प्रश्न को लेते हैं। Which of the following articles states that a state shall not discriminate against any citizen on the ground only of? बहुत खूबसूरत एक वर्ड है, इसको हम लोग एक्सप्लेन करेंगे अभी, समझेंगे चीज़ों को अच्छे से, ठीक है। एक कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बनाएँगे जिससे हमें आगे प्रश्न में दिक्कत नहीं हो। क्या बोल रहा है कि which of the following article state that state shall not discriminate against any citizen on the ground only of religion, race, caste, sex, place of birth और एनी ऑफ देम। ठीक है, आपको बताना है कि वो कौन सा आर्टिकल है जो ये बात कहता है। भारतीय संविधान का एक अनुच्छेद है जिसमें लिखा हुआ है कि the state shall not discriminate only on the ground of religion, race, caste, sex and place of birth, ठीक है, और एनी ऑफ देम। ये आपको आर्टिकल बताइए, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि इस ओनली का क्या महत्व है। Yes, what is that article? That article is article 15। Do you remember एक मूवी आई थी कुछ दिन पहले, आर्टिकल 15? हाँ, एक मूवी आई थी, शायद अंशुमन खुराना की मूवी थी वो, वो मूवी का नाम था आर्टिकल 15, ठीक है। आर्टिकल 15 कहता है कि जो स्टेट है, जो गवर्नमेंट है, ठीक है, स्टेट मतलब गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट है वो डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगी only on the ground of, only मतलब केवल इस ग्राउंड पे, मतलब इसके अलावा अगर कोई और ग्राउंड है तो उस पर डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है। जैसे और कौन सा ग्राउंड हो सकता है जिस पर डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है, जैसे क्या ले सकते हैं, कुछ आइडिया है आपको? जैसे बैकवर्डनेस, अगर बैकवर्डनेस है, पिछड़ापन है, तो ये जो ग्राउंड है इस ग्राउंड पे डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है। और आपने ये भी देखा होगा, जैसे हमारे गवर्नमेंट की रिजर्वेशन पॉलिसी है, ठीक है, रिजर्वेशन पॉलिसी है, अलग-अलग सेक्शन को रिजर्वेशन दिया जाता है, महिलाओं को भी दिया जाता है। उस पॉलिसी का जो मूल आधार है वो यही है कि जिस सेक्स-, जिस सेक्शन को रिजर्वेशन दिया जा रहा है वो बैकवर्ड है, वो कहीं ना कहीं जो मूल, अ, डेवलपमेंट का रूट है उससे पीछे रह गया है, ठीक है। उसको उस धारा में बराबर का अधिकार देने के लिए ये रिजर्वेशन पॉलिसी लाई गई है और उसका आधार क्या है, वो है बैकवर्डनेस। ये बैकवर्डनेस देखो यहाँ नहीं भी मेंशन है, ठीक है। सो यहाँ पर क्या हो जाएगा, स्टेट सेल नॉट, तो यहाँ हो जाएगा state shall discriminate on the ground of backwardness, ठीक है। तो पिछड़ापन के आधार पे तो स्टेट डिस्क्रिमिनेशन करती है, क्योंकि आप कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे तो आपको लगेगा कि रिजर्वेशन भी एक तरह से डिस्क्रिमिनेशन है, लेकिन नहीं, ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, क्योंकि स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि उस स्टेट का हर एक सिटीजन एक मूल धारा में के प्रवाह में बराबर चले, ठीक है। अगर कोई पीछे छूट जाता है तो ये भी स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको साथ लाने की, ठीक है। तो आपको अब एक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा और मैं इतने अच्छे से बताया हूँ, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इसको बिल्कुल नहीं भूलोगे। आर्टिकल 15 जो है वो कहता है कि the state shall not discriminate against any citizen only on the ground of religion, race, caste, sex and place of birth. ठीक है, प्लेस ऑफ बर्थ, आप किस जगह पे जन्म हुए उसके आधार पे कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। अगला प्रश्न लेते हैं। Which articles of Indian Constitution is related with the special provisions with respect to state of Sikkim? हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारे स्टेट्स को लेके स्पेशल प्रोविजंस हैं, ठीक है। जो भी स्टेट पीछे रह जाता है उसके लिए स्पेशल प्रोविजंस बनते हैं, जो कि उसको भी एक मूल धारा में लाया जा सके, उसकी भी डेवलपमेंट है, बाकी वैसे देशों के स्टेट के साथ जिसकी डेवलपमेंट अच्छी है उसको बराबर रखा जा सके। आपको बताना है कि सिक्किम को लेके वो कौन सा स्पेशल प्रोविजन है। <coughs> Yes, Sikkim. What would be the right answer? The right answer is Article 371F. Article 371 talks about 371 talks about a special provision of Sikkim. तो बेसिकली आर्टिकल 371 में 11 स्टेट्स के बारे में प्रोविजंस है, ठीक है। 11 स्टेट्स के बारे में स्पेशल प्रोविजंस हैं, ठीक है। और out of this 11 states, uh, 6 are from north east, ठीक है। Out of this 11, 6 are from north east. Clear? Special provision का पर्पस मैंने बताया है कि हमारे कंट्री में स्पेशल प्रोविजन का इसलिए पर्पस है कि कोई भी स्टेट जो डेवलपमेंट की स्पीड है उससे पीछे ना रह जाए, या बहुत सारे स्टेट में जैसे कि, अ, अ, ट्राइब्स रहते हों या ऐसे, अ, प्रजातियाँ रहते हों जिसकी संरक्षण बहुत ज़रूरी है, तो उसके डेवलपमेंट के लिए, उसके सिक्योरिटी के लिए, उसके प्रोटेक्शन के लिए भी स्पेशल प्रोविजंस बनाए जाते हैं, ठीक है। Clear? Next question, under which article of the Constitution of India is the National Commission for Scheduled Caste established? Bharat के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की स्थापना की गई है? Under which article of the Constitution National Commission for Scheduled Caste? इसकी भी स्टोरी हम लोग थोड़ी देखेंगे, लेकिन अभी आर्टिकल को पहले पहचान लेते हैं कि कौन सा आर्टिकल है जो इसके बारे में बात करता है। यस, तो राइट आंसर इज आर्टिकल 338, ठीक है। Article 338 talks about National Commission for Scheduled Caste. वहीं पे एक और देख लेते हैं, आर्टिकल 338 A talks about National Commission for Scheduled Tribes. National Commission for Scheduled Tribes article 338 A जो है उसकी बात करता है। अच्छा, 2003 में, 2003 में एट्टी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट आता है और वो क्या करता है, वो दो आर्टिकल बनाता है, वो एक 338 और एक 300 ए, और दोनों एस सी एस टी के जो कमीशन है उसको अलग कर दिया। मतलब 2003 के पहले ये जो कमीशन था दोनों सेम थे, National Commission for S C and S T prior to 2003। 2003 के बाद इस दोनों कमीशन को अलग-अलग कर दिया गया है और दोनों के लिए एक सेपरेट आर्टिकल दिया गया है। Article 338 A is for scheduled tribes and article 338 for scheduled caste. ठीक है, क्लियर रहेगा। Let's move to next question. Which part of Indian Constitution is known as Magna Carta of India? भारतीय संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, ये आपको बताना है। Magna Carta part 3, 2, part 6 और पार्ट 4। सो 1215 में किंग जॉन जो थे वो इंग्लैंड के, इंग्लैंड थे। He agreed to certain set of rights, certain set of rights जिन्होंने, अ, इन्होंने दिया था अपने सिटीजन को, जिसको हम लोग मैग्ना कार्टा के नाम से जानते हैं। ठीक है, चूँकि ये 1215 में दिया गया था, बहुत पहले दिया गया था, तो इस राइट का अपना महत्व है, इसलिए भारत में, अ, कुछ सर्टेन राइट्स हैं जिसको मैग्ना कार्टा के नाम जानते हैं। तो आपको बताना है कि मैग्ना कार्टा क्या होता है, कौन से राइट्स हैं। मैग्ना कार्टा आप समझ गए कि उन्नीस बारह सौ पंद्रह में किंग जॉन जो इंग्लैंड के थे, उन्होंने कुछ राइट्स जो थे अपने सिटीजन को दिए थे, जिसको मैग्ना कार्टा के नाम से हम जानते हैं। और भारत में वैसे ही कुछ राइट्स हैं जिनको हम मैग्ना कार्टा भी कहते रहते हैं। आपको बताना है कि वो कौन से पार्ट के राइट है, 3, 2, 6 और 4।
तो basically it is fundamental rights under article, under part 3। ठीक है, पार्ट 3 के अंदर जो फंडामेंटल राइट्स हैं उसको हम मैग्ना कार्टा कहते हैं। और आपको पता है कि मैग्ना कार्टा किसे कहते हैं? 1215 में किंग जॉन जो थे इंग्लैंड के, उन्होंने अपने सिटीजन्स को कुछ राइट्स दिए थे जिसको हम मैग्ना कार्टा कहते हैं। वो राइट्स जो थे वैसे ही राइट्स इंडिया में फ्रीडम, अ, जो फंडामेंटल राइट्स हैं, अ, उसको हम लोग मैग्ना कार्टा के समक्ष रखते हैं और उसको भी हम लोग मैग्ना कार्टा कई बार कह देते हैं। ठीक है, तो जब भी आपसे पूछा जाए कि कौन से राइट्स हैं जिसको मैग्ना कार्टा भी कहते हैं या कौन से पार्ट हैं, तो पार्ट 3 के अंदर जो फंडामेंटल राइट्स हैं जिसको हम लोग मैग्ना कार्टा कहते हैं। Let's move to next question. Yes, please concentrate. Which of the following directs the state to provide equal justice and free legal aid? Equal justice and free legal aid. This is the term where we have to concentrate. यहाँ पे आपको ध्यान देने की जरूरत है। Which of the following directs the state to provide equal justice and free legal aid? मतलब स्वतंत्र कानूनी सहायता प्रदान करने का जो निर्देश है वो भारतीय संविधान के किस सेक्शन में दिया गया है, ये आपको बताना है। आपके सामने चार ऑप्शन हैं। Part 6 of Indian constitution, part 5 of Indian constitution, part 7 of Indian constitution और part 4 of Indian constitution. Yes, बताइए। 65, क्वेश्चन नंबर 65 का आंसर आपसे पूछा जा रहा है कि किस पार्ट में ये दिया गया है, स्टेट को बोला गया है कि आप इक्वल जस्टिस और फ्री लीगल एड प्रोवाइड कराएँगे। तो basically it is part 4 of Indian constitution under article, article 39A. Under article 39A, which talks about the state shall put endeavor to provide equal justice and free legal aid. ठीक है, equal justice and free legal aid, right, clear है। और ये क्या है पार्ट 4, मैंने आपको पहले बताया, पार्ट 4 इज डीपीएसपी, डीपीएसपी। अच्छा, फंडामेंटल राइट्स जो है वहाँ पे भी तो स्टेट को कहा जाता है कि आप इक्वल अपॉर्चुनिटी दोगे, आप कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होने दोगे। और डीपीएसपी में भी स्टेट को ही कहा जाता है कि आप फ्री लीगल एड प्रोवाइड कराओगे, आप पंचायती राज करोगे, ठीक है, आप यूनिफॉर्म सिविल कोड लाओगे। तो कई बार ऐसे सवाल उत्पन्न होते हैं कि then what is the difference between fundamental right and directive principles of state policy.
तो dear students, the major difference between fundamental rights and DPSP is fundamental right is justiciable. मतलब अगर फंडामेंटल राइट का उल्लंघन आपका होता है तो you can approach the Supreme Court और द हाई कोर्ट। लेकिन directive principles of state policy, जहां पे स्टेट को डायरेक्ट किया जाता है कि you have to do these certain things in favour of the citizen, अगर कोई भी राज्य उसको करने में फेल होता है तो आप न्यायालय को अप्रोच नहीं कर सकते। मूल अधिकार के उल्लंघन में आप कर सकते हो और डायरेक्टिव प्रिंसिपल का उल्लंघन अगर होता है तो आप नहीं कर सकते हो। This is the major difference between DPSP and fundamental rights. Clear है? Yes. Which of the following articles establish the provisions of right to education? निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद शिक्षा के अधिकार के प्रावधान को स्थापित करता है, ये आपको बताना है। आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा वो आर्टिकल है जो शिक्षा का अधिकार देता है, ये आपको बताना है। Yes, yes, that article is article 21A. Article 21A talks about right to education. ठीक है, और आपको पता है राइट टू एजुकेशन एक्ट भी आया था 2009 में, ये भी आप लोग याद रखेंगे। और 86 अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू ही हमारे संविधान में इस आर्टिकल को इंसर्ट किया गया था, फंडामेंटल राइट के अंतर्गत इसको डाला गया था, आर्टिकल 86 अमेंडमेंट एक्ट 2002। और राइट टू एजुकेशन को है, इसको फंडामेंटल राइट मूल अधिकार बनाया गया है। अब आपको ये बताना है, अगर आपसे मैं क्वेश्चन पूछूं कि कौन सी कमेटी है जिसके रिकमेंडेशन पे आर्टिकल 21 ए को संविधान का पार्ट बनाया गया, फंडामेंटल राइट का पार्ट बनाया गया, तो आपका क्या आंसर होगा? आपका आंसर हो जाएगा तपस मजुमदार कमेटी। तपस मजुमदार कमेटी, इस कमेटी ने रिकमेंड किया था कि राइट टू एजुकेशन जो एक्ट है, जो प्रोविजंस है, इसको मूल अधिकार बनाना बहुत जरूरी है। तो आर्टिकल 21 ए जो है वो फंडामेंटल राइट के अंतर्गत इनकॉर्पोरेट कर दिया गया। ठीक है, क्लियर है? तो राइट टू एजुकेशन जो है वो आर्टिकल 21 ए के अंतर्गत मेंशन है। ठीक है, और राइट टू एजुकेशन एक्ट कब आया था?
Right to education act कब आया था? 2009 में। ठीक है, ये भी क्लियर है, याद रहेगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। Which of the following articles of the Constitution gives the right to consult a legal practitioner of one's choice? संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद किसी व्यक्ति को अपनी पसंद के वकील से परामर्श लेने की अधिकार देता है? अपनी पसंद के। वो कौन सा आर्टिकल है जो बोलता है कि कोई भी सिटीजन अपनी पसंद के वकील से कंसल्ट कर सकता है उस केस में जब उसको कानूनी सहायता की या सलाह की जरूरत पड़े। बताइए, ये चार आर्टिकल है, 19, 21, 22 और 20। तो आर्टिकल 22 जो है वो इस बात को कहता है, वो प्रोटेक्शन देता है एक सिटीजन को, और आर्टिकल 22 बोलता है protection against arrest and detention in certain cases. ठीक है, आर्टिकल 22 कहता है कि there is a protection against arrest and detention in certain cases. अब आपको लग रहा होगा कि मैंने यहाँ क्यों लिखा सर्टेन केसेस, इसके जगह मैंने ये क्यों नहीं लिखा ऑल केसेस। अब मान लो कि आप में से कोई जाके कोई वैसा कार्य कर दे, है ना, आप जैसे आपने you have waged a war against the state, आपने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अगेंस्ट कोई ऐसा कॉन्स्पिरेसी कर दिया जो कि पनिशेबल है, उस केस में आपको प्रॉपर फ्रीडम नहीं दी जा सकती है। आपको फ्रीडम तो है उस केस में भी, लेकिन वो प्रॉपर फ्रीडम नहीं हो सकती है कि आप एकदम वकील से कंसल्ट ही करो। ठीक है, तो ये चीज़ मैंने आपको समझाया, इसलिए सर्टेन केसेस लिखा जाता है। लेकिन ये चीज़ आप हमेशा याद रखना कि विच, अगर कभी ये क्वेश्चन आए कि कौन सा आर्टिकल ये चीज़ बात करता है, तो आपको हमेशा याद रखना है वो आर्टिकल कौन सा है, वो आर्टिकल है 22। आर्टिकल 22 जो है वो ये अनुमति देती है कि आप अपने इच्छा के अनुसार अपने एक जो आपके फेवरेट वकील हैं, जो जिससे आप कंसल्ट करना चाहते हो लॉ मैटर पे, उनसे आप डिस्कस कर सकते हो। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, article 22। Next question, in which of the following articles it is mentioned that directive principles are not justiciable? मैंने आपको थोड़ी देर पहले समझाया है कि directive principles of state policy जो है वो जस्टिसिएबल नहीं है, मतलब उसके उल्लंघन हो तो आप न्यायालय नहीं जा सकते हो, और वहीं पे जो मूल अधिकार है, फंडामेंटल राइट्स है, उसके उल्लंघन पे आप न्यायालय जा सकते हो। एक आर्टिकल है जो इसके बारे में एक्सप्रेसली बात करता है कि हाँ आप ऐसा नहीं कर सकते हो, उस आर्टिकल का नाम आपको बताना है, वो कौन सा आर्टिकल है। Please identify that article.
37, 40, 38 या 39? It is very easy question. That article is article 37. Article 37 is the right answer. ठीक है, clear? Next question, which articles of the Constitution of India provides for the power to the president to convene a joint sitting? This is the key word, a joint sitting of the both houses of the parliament. कई बार क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे कानून पे बहुत सारे ऐसे जो विषय होते हैं जिस पे विवाद हो जाता है या बहुत सारे ऐसे इशू अराइज होते हैं जहाँ पे ज्वाइंट सिटिंग की ज़रूरत होती है। तो इसको क्या है, इसको जो भारत के राष्ट्रपति हैं उसको बुला सकते हैं, ठीक है। और इसके बारे में एक आर्टिकल में मेंशन है, वो आर्टिकल कौन सा है, वो अनुच्छेद कौन सा है जो इसके बारे में बात करता है। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाने की शक्ति प्रदान करता है, यह आपको बताना है। 331, 105, 108 या 85। <coughs> बताइए क्या होगा राइट आंसर। यस, तो राइट आंसर इज आर्टिकल 108। आर्टिकल 108। कई बार ये भी क्वेश्चन आता है कि द ज्वाइंट सिटिंग जो बुलाई जाती है उसका प्रिजाइड कौन करता है। जैसे लोकसभा में तो लोकसभा स्पीकर करते हैं, राज्यसभा में उपराष्ट्रपति करते हैं, और लोकसभा में अगर स्पीकर नहीं हो तो डिप्टी स्पीकर करते हैं, लेकिन ज्वाइंट सिटिंग जब होगा तब कौन करेगा। तो यहाँ पे कई बार गलती से बहुत सारे स्टूडेंट को मैंने देखा है वो प्रेसिडेंट लगाते हैं। बिल्कुल ऐसा गलती नहीं करना है, प्रेसिडेंट सिटिंग को कभी भी प्रिजाइड नहीं करता है, वो हमेशा करता है लोकसभा स्पीकर। लोकसभा स्पीकर, जो लोकसभा के स्पीकर होते हैं वही इस ज्वाइंट सिटिंग को, जिसको राष्ट्रपति आर्टिकल 108 के अंतर्गत बुलाते हैं, उसको ये वो प्रिजाइड करते हैं। ये आपको बिल्कुल याद रखना है, ठीक है। आर्टिकल 331 थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको देख लेते हैं। आर्टिकल 331 talk about reservation for reservation for Anglo Indian, Anglo Indian. ये एंग्लो इंडियन कौन होते हैं? जब ब्रिटिश हुकूमत का कब्जा था हमारे देश पे, तो जो ब्रिटिशर्स आके इंडियन वुमेन से शादी करते थे और उनके बाद जो उनके बच्चे होते थे तो उनको हम लोग एंग्लो इंडियन कहते थे, ठीक है। जब भारत आज़ाद हो गया तो वैसे बहुत सारे लोग इंडिया में ही रह गए, तो उनका भी रिप्रेजेंटेशन जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया समझी कि ज़रूरी है, इसलिए उनको रिजर्वेशन दिया गया आर्टिकल 331 के अंतर्गत, ठीक है। आर्टिकल 331 के अंतर्गत वो रिजर्वेशन दिया गया। लेकिन आगे चल के क्या हुआ, आगे चल के क्या हुआ कि धीरे धीरे अब ये एहसास हुआ कि ये जो रिजर्वेशन है इसको अब नहीं देना चाहिए, तो इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आर्टिकल अमेंडमेंट एक्ट 104 अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू इसको रिमूव कर दिया गया, ठीक है, इसको रिमूव कर दिया गया और इसी एक्ट के थ्रू एस सी एस टी के लिए टेन ईयर की जो रिजर्वेशन है और वो बढ़ा दी गई, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Which articles of the Constitution of India deals with the conduct of business of the government of state? संविधान का वो कौन सा अनुच्छेद है जो राज्य सरकार के कामकाज के संचालन से संबंधित है? वो कौन सा आर्टिकल है जो राज्य सरकार के कामकाज के बारे में बात करता है, ये आपको बताना है। पार्ट आपको पता है, स्टेट गवर्नमेंट की हम बात करें तो it is part six, union government is part five, ठीक है, DPSP part four, fundamental rights part three, citizenship part two, ये सब कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं जो आपको याद रखने हैं। बताइए इसका क्या होगा right answer. Article 165, 163, 166, 164। Yes, the right answer is 166. 166. Article 166 जो है, अनुच्छेद 166 जो है, it talks about the conduct of business of the state, ठीक है। और आर्टिकल 165 जो है, it talks about advocate general, advocate general of state, advocate general of state के बारे में बात करता है आर्टिकल 165, ये भी आपको याद रखना है। 164 talk about other provisions as the ministers, जो स्टेट मिनिस्टर्स हैं उसके बारे में कुछ प्रोविजंस हैं इसमें, अदर प्रोविजंस ऑफ स्टेट, ठीक है। Let's move to next question. Which articles of the Constitution of India deals with the appointment of ad hoc जजेस? बहुत खूबसूरत क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन इसके पहले मैं आपको बता दूँ एडहॉक जजेस इज द की। मैं हमेशा कहता हूँ कि हर एक क्वेश्चन में आपको एक की ढूंढना है। यहाँ पे क्या की है? यहाँ पे की है एडहॉक जजेस। एडहॉक जजेस क्या होते हैं? कोरम स्ट्रेंथ। जब भी किसी बेंच का स्ट्रेंथ पूरा नहीं होता है तो सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं उनको अधिकार होता है कि कुछ एडहॉक जजेस को अपॉइंट कर सकते हैं so that the quorum can be met and hearing can be done. ठीक है, ये कोरम जो है, ये जो स्ट्रेंथ है, जैसे कि मान लो कि कोई एक बेंच है, वहाँ पे सात जजेस बैठते हैं, अगर सात में से छः ही जजेस वहाँ पे अगर अवेलेबल हैं तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के पास ये पावर होता है कि वो एडहॉक जजेस को अपॉइंट कर सकता है। ठीक है, ये एडहॉक जजेस आप समझ गए, एडहॉक जजेस क्या होता है। अब क्वेश्चन देखते हैं कि भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद विशेष न्यायाधीशों की नियुक्ति की से संबंधित है। इसके बारे में भी एक आर्टिकल में मेंशन है, आपको बताना है कि वो आर्टिकल कौन सा है। Yes, which article talks about ad hoc जजेस? Yes, that article is article 127. 127। जब भी कोरम में कमी होती है तब इन एडहॉक जजेस को अपॉइंट किया जाता है, ये आपको बिल्कुल ध्यान देना है। और उनको अपॉइंट कौन करता है? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। ठीक है, कभी भी क्वेश्चन में आ जाए कि प्रेसिडेंट करता है या इस तरह से प्राइम मिनिस्टर करता है तो वो गलत जवाब हो जाएगा। <coughs> Next question, which articles of the constitution of India deals with the session of the parliament? Bharat के संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद के सत्रों से संबंधित है? Session of the parliament. Session क्या होता है? बजट सेशन हो गया, विंटर सेशन हो गया, समर सेशन हो गया, मानसून सेशन हो गया। ठीक है, ऐसे सेशन होते हैं पार्लियामेंट में। वो जो रोज जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बैठते हैं उसी को सेशन कहते हैं। ठीक है, आपको बताना है वो कौन सा आर्टिकल है जो सेशन की बात करता है। यस, आर्टिकल 85, 89, 90 या 101। Yes, that article is article 85. Article 85 talks about the session of the parliament. ये आपको आर्टिकल याद रखना है, it is very important. Clear है? Let's move to next question. Which article of the Constitution of India declares that the seat of Supreme Court is in Delhi? Supreme Court का जो सीट होगा, जो बेंच होगा, जो बैठेगी वो दिल्ली में बैठेगी। इसके बारे में एक आर्टिकल में मेंशन है। <coughs> एक्सक्यूज मी, मैंने आपको बताया है कि हर एक प्रोविज़न, हर एक चीज़ हमारे संविधान के अनुच्छेदों में मेंशन है। तो आपको ये बताना है कि ये चीज़ कि सुप्रीम कोर्ट का बेंच दिल्ली में होगा, ये किस आर्टिकल में मेंशन है, ये आपको बताना है। 31, 30, 32 या 29, 29, 30, 31, 32। यस, Yes, so the right answer is article 130. Article 130 talks about the seat of the Supreme Court that shall be in Delhi. ठीक है, क्लियर है, क्लियर कॉन्सेप्ट, दिल्ली में होगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। Articles 263, it is very important, बहुत महत्वपूर्ण आर्टिकल है और ये एग्जाम में मैंने कई बार देखा है। पूरा क्वेश्चन पढ़ते हैं। Article 263 of Indian Constitution relates to the establishment of, इन चारों में से किससे, किसके एस्टेब्लिशमेंट की बात करता है आर्टिकल 263? Yes, article 263 talks about which of the following body? Yes, tell me the right answer. क्या होगा इसका राइट आंसर? आर्टिकल 263 में इन चारों में से किस बॉडी के बारे में बात की गई है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा inter state council. Inter state council, अंतर्राज्यीय परिषद। अंतर्राज्यीय जो परिषद होता है उसके बारे में अनुच्छेद 263 में मेंशन की गई हैं बातें। ठीक है, ये भी याद रखिए, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये अनुच्छेद वाला क्वेश्चन भी कई बार आप देखे होंगे, ये इंटर स्टेट काउंसिल वाला ये कई बार एग्जाम में मैंने देखा है कि रिपीट होकर भी पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन अगर दोबारा आता है तो प्लीज़ आप गलत मत कीजिएगा, ठीक है, आपको गलत नहीं करना है। Inter state council. Let's move to next question. Which articles of the Constitution of India provides equal protection of the law and equality before the law? क्या क्वेश्चन? क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद कानूनों के सम्मान, संरक्षण और कानून के समक्ष समानता प्रदान करता है? Yes, equal protection of law मतलब जो लॉ होगा वो हर एक इंसान को इक्वली प्रोटेक्ट करेगा, ऐसा नहीं कि किसी को ज़्यादा प्रोटेक्ट करेगा किसी को कम प्रोटेक्ट करेगा। इसलिए क्या कहता है, provides equal protection of law. इस वर्ड पे ध्यान दीजिएगा, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, कानून का सामान्य संरक्षण, ठीक है, और इक्वालिटी बिफोर लॉ, और कानून के सामने हर एक इंसान क्या होगा, इक्वल होगा, ठीक है, इक्वालिटी बिफोर लॉ। ये कौन से आर्टिकल में मेंशन है ये आपको बताना है। बहुत सी, बहुत ही खूबसूरत प्रश्न है ये। बताइए which article talks about this provision? Article 30, article 42, article 60 और article 14। Which article talks about these provisions? Very beautiful question and very important article of fundamental rights, and that article is article 14.
आर्टिकल 14 जो है वो कहता है कि there shall be equal protection of law और every person shall be equal in front of law. ठीक है, कानून का सम्मान संरक्षण और कानून के सामने हर एक आदमी बराबर होगा। ये आर्टिकल अनुच्छेद 14 है जो part 3 of the fundamental rights है, वो इसकी बात करता है। I hope these lectures are very helpful. बहुत अच्छे से आपको पॉलिटी समझ में आ रही होगी। आई श्योर यू कि मैं आपकी पॉलिटी की जो भी एमसीक्यू है वो बहुत अच्छे ढंग से करा दूंगा। प्लीज़ बी विथ मी और रिवीजन करते रहिए। एंड आई रिक्वेस्ट यू कि please do multiple revision of books and इस वीडियो को भी आप जितनी बार देखेंगे उतना अच्छा होगा। और इसके अलावा जो मैं एक चीज़ हर एक अपने स्टूडेंटों को रिक्वेस्ट करता हूँ और पर्सनली मैं उनको कहता भी हूँ, उनको गाइड करता हूँ, please make sure that you make test series. आप जो टेस्ट सीरीज है उसको करें, you make use of test series, it is very important. Test series बहुत ईजिली अवेलेबल है, आप कहीं से टेस्ट सीरीज कर सकते हैं। इनफैक्ट हमारे पोर्टल पर भी टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, आपको जहाँ से करना है आप टेस्ट सीरीज कीजिए। लेकिन टेस्ट सीरीज अगर आप नहीं करोगे तो आपका अपना इवेल्युएशन नहीं हो पाएगा, और जब इवेल्युएशन नहीं हो पाएगा तो चीज़ें आपके लिए उतना पॉजिटिव साबित नहीं हो पाएंगी। थैंक यू सो मच। बहुत जल्दी हम लोग सेकंड अगले लेक्चर में मिलेंगे अच्छे बेहतरीन पॉलिटी के क्वेश्चन के साथ। तब तक प्लीज़ बहुत ध्यान से पढ़ते रहिए। Thank you so much.